नमस्कार दोस्तों, मैं अजय सिंह आपका स्वागत करता हूं SSC maker के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताऊंगा reasoning के पांच अति महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, जो सभी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों, आप कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे तो आपके पेपर में ये सब प्रश्न हमेशा देखने को मिलेंगे। दोस्तों, जो बार बार परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं, रिपीट करते हैं, उन प्रश्नों को दोस्तों इस वीडियो में शामिल किया हूँ। और दोस्तों, इन सभी प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए इस वीडियो में आपको बहुत ही आसान ट्रिक बताऊंगा, जिसकी सहायता से दोस्तों आप इन सभी प्रश्नों को बिना पेन उठाए सॉल्व करेंगे मात्र कुछ ही सेकंड में। तो आइए दोस्तों देखते हैं reasoning के पांच अति महत्वपूर्ण प्रश्न। देखिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन है कैलेंडर का है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस टाइप के प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं। तो इस टाइप के प्रश्न आपके पेपर में आए तो दोस्तों कैसे सॉल्व किया जाता है बिना पेन उठाए कुछ ही सेकंड में। तो समझिएगा प्रश्न क्या कह रहा है। प्रश्न को दोस्तों कैलेंडर के प्रश्न कभी भी आए तो क्या करेंगे, ध्यान से पढ़ेंगे, समझेंगे कह क्या रहा है। देखिए प्रश्न कह रहा है दोस्तों, यदि आज रविवार है तो आज के बाद उनसठवां दिन कौन सा होगा। प्रश्न में ध्यान देने वाली जो चीज़ है दोस्तों, यहाँ पे दो चीज़ें ध्यान दी जाती है। क्या चीज़ यहाँ पे कहा है, पहला तो ये चीज़ आज रविवार है तो ये ध्यान देने वाली बात होगी। दूसरा हो गया तो आज के बाद, ये ध्यान देने वाली, और यहाँ पे जो कह रहे हैं उनसठवां दिन कौन सा होगा, ये कहता है दोस्तों उनसठ दिन के बाद कौन सा दिन होगा, ये तो हो जाता है। तो क्या होता है दोस्तों, साठवां दिन पूछने लगेगा, ठीक है। ये क्या पूछ रहा है दोस्तों, एग्जैक्ट उनसठवां दिन पूछ रहा है, ठीक है, ये चीज, ठीक है। तो इस टाइप के प्रश्न है तो यहाँ पे जो ध्यान देने वाली चीज है वो ये है, आप इतना ध्यान दे लीजिए। उसके बाद क्या किया जाता है दोस्तों, कुछ नहीं किया जाता है। पूछ रहा है ना कि आज रविवार है तो आज के बाद उनसठवां दिन कौन सा होगा, तो एक सप्ताह में दोस्तों कितने दिन होते हैं, आप बोलेंगे एक सप्ताह में सात दिन होता है, ठीक है। तो हम ये नहीं करेंगे आज रविवार है, कल सोमवार है, परसों मंगलवार, ऐसे नहीं जोड़ेंगे। ऐसे अगर जो दोस्तों आप इसको सॉल्व करेंगे तो काफी टाइम लगेगा, गलत भी हो सकता है। देखिए हम डायरेक्ट क्या करेंगे दोस्तों, उनसठ लिखेंगे, ठीक है, उनसठ लिखेंगे और उनसठ को क्या करेंगे दोस्तों, सात से भाग करेंगे, ठीक है। सात से भाग करने का मतलब है एक सप्ताह से डायरेक्ट भाग करेंगे, तो भाग करेंगे क्या हो जाएगा दोस्तों, सात अठवें छप्पन हो जाएगा, ठीक है, सात बटे छप्पन, हाँ यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, शेष तीन हो जाएगा, छप्पन तीन उनसठ, नौ में से छह हजार तीन। तो इसमें क्या आया दोस्तों, आठ सप्ताह प्लस तीन दिन, आठ सप्ताह प्लस तीन दिन, यानी छप्पनवा दिन दोस्तों क्या हो जाएगा, रविवार हो जाएगा। आप चाहे तो क्या कर सकते हैं, आठ सप्ताह प्लस तीन दिन, रविवार में क्या करेंगे, ये आठ सप्ताह दिन क्या हो जाएगा दोस्तों, जो होगा छप्पनवा दिन, ये क्या होगा, रविवार हो जाएगा। और रविवार में क्या करेंगे दोस्तों, बस आपको तीन दिन जोड़ना है, तो रविवार में तीन दिन जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा, उनसठवां दिन, यानी कि छप्पन दिन तो आपका हो गया, छप्पन दिन क्या आ रहा है, छप्पनवा दिन आपका रविवार आया है, तो तीन दिन जोड़ेंगे, सोमवार मंगलवार बुधवार, तीन दिन जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, बुधवार आ जाएगा। बुधवार किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी में, आपका ऑप्शन नंबर सी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को अच्छे से समझ गए होंगे। और ध्यान दोस्तों ये जरूर दीजिएगा, यहाँ पे लिखा है तो आज के बाद, ठीक है, यानी कि जो दिन होगी वो कल से काउंट होगी, ठीक है, ऐसे, ठीक है। तो उनसठ दिन वो आप पूछ रहे हैं, यानी कि उनसठवां दिन, तो उनसठ को आपको दोस्तों इस टाइप के प्रश्न आए तो ओरल कर लेंगे। कैसे, उनसठ को तुरंत आप दिमाग में भाग कर लेंगे, क्या, सात अट्ठे छप्पन हो जाएगा, छप्पन अब प्लस तीन दिन, तो प्लस तीन दिन यानी आठ सप्ताह प्लस तीन दिन, तो तीन दिन क्या हो जाएगा दोस्तों, ये तीन दिन रविवार में जुड़ जाएगा। तो रविवार में तीन दिन जुड़ेगा, पहला दिन जुड़ेगा तो सोमवार, दूसरा दिन जुड़ेगा मंगलवार, तीसरा दिन जुड़ेगा तो बुधवार। तो क्या आ जाएगा उनसठवां दिन दोस्तों, बुधवार आ जाएगा। तो जो कि ऑप्शन नंबर सी में दिया है, तो आपका ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। तो क्या दोस्तों इस टाइप के लिए आपको पेन उठाने की जरूरत पड़ेगी? नहीं पड़ेगी। बिना पेन उठाए भी दोस्तों इस टाइप के प्रश्नों को आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। देखिएगा इसे भी, इसे भी दोस्तों आप बिना पेन उठाए सॉल्व कर सकते हैं कुछ ही सेकंड में। देखिए प्रश्न पढ़िएगा, प्रश्न कह रहा है निम्नलिखित संख्या श्रृंखला में लुप्त संख्या की पहचान कीजिए। लुप्त संख्या है कहाँ? यहाँ पे देखिए दोस्तों प्रश्नवाचक चिन्ह दिख रहा है ना इस सीरीज में। अब यहीं पे आपको बताना है कि कौन सी संख्या होगी। तो इसके लिए दोस्तों क्या करेंगे, कभी भी दोस्तों सीरीज से रिलेटेड प्रश्न आए तो आप क्या करेंगे परीक्षा में, तो आप क्या करेंगे दोस्तों संख्याओं को ध्यान से देखेंगे, संख्याएं क्या दे रही हैं। देखिए जैसे इसमें दिया है छः तीन चार एक, इसमें दिया है पाँच पाँच चार तीन दो, फिर प्रश्नवाचक चिन्ह, फिर तीन छः एक चार। तो दोस्तों थोड़ा सा अगर जो आप इसमें ध्यान लगाएं, देखिएगा कैसे ध्यान लगाना है। ये दोस्तों पहला संख्या इसमें क्या है, छः है। इसके बाद दूसरा इसमें क्या है दोस्तों, पाँच है। यहाँ पे दोस्तों तीसरा क्या होगा, छः के बाद दोस्तों क्या हुआ, एक घटा है पाँच, और पाँच के बाद दोस्तों एक घटेगा तो क्या हो जाएगा, चार, और चार के बाद दोस्तों एक घटेगा तो क्या है, तीन यहाँ पे दिया हुआ है। ठीक है, चलिए इसी तरह आगे बढ़ेंगे। फिर दोस्तों दूसरा यहाँ पे देखिए क्या है, तीन है, तीन के बाद दोस्तों क्या है, चार, एक जुड़ा है, चार के बाद भी एक जुड़ेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा चाहिए, पाँच हो जाएगा। पाँच के बाद एक जुड़ेगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों, छः, और छः आपका यहाँ पे देखिए दिया हुआ है। ठीक है, फिर अगला संख्या भी ऐसे ही ले चलेंगे। यहाँ देखिएगा चार है ना, चार के बाद दोस्तों क्या है, चार के बाद तीन, एक घटा है, तीन के बाद एक घटेगा तो क्या हो जाएगा दोस्तों, दो, दो लिख लेंगे। ठीक है, दो के बाद दोस्तों एक घटेगा तो क्या होगा, दो के बाद एक घटेगा तो एक हो जाएगा। ठीक है, और एक लास्ट वाले में दिया है। फिर चलेंगे अगला जो संख्या है, एक है, एक के बाद दोस्तों क्या है, दो है, दो के बाद दोस्तों यहाँ पे क्या होगा, दो के बाद यहाँ क्या होगा, एक के बाद दो है तो दो के बाद क्या हो जाएगा दोस्तों, तीन हो जाएगा, और तीन अगर जो यहाँ पर आएगा तो तीन के बाद क्या है, यहाँ चार दिया हुआ है। तो इसका आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा, चार पांच दो तीन, यानी कि पैंतालीस तेईस, चार हजार पांच सौ तेईस। किस ऑप्शन में दिख रहा है, ऑप्शन नंबर दोस्तों डी में दिख रहा है। ठीक है, four five two three option number D में दिख रहा है। आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी अच्छे से समझ गए होंगे। ये रहा फर्स्ट मेथड। दूसरा मेथड क्या है दोस्तों, दूसरा मेथड भी देखिएगा। दूसरा मेथड ये है दोस्तों, हम इसे घटा के भी चेक कर सकते हैं। घटा के चेक करने का मतलब है दोस्तों छह हजार तीन सौ इकतालीस है, कितना है दोस्तों, छह हजार तीन सौ इकतालीस है। अब इसमें से आप क्या करेंगे दोस्तों, पाँच हजार चार सौ बत्तीस को घटाएंगे। ये क्या है, सीरीज क्रमशः देखिए घटते हुए आ रही है ना, तो आप इसे घटा के भी देख सकते हैं। तो एक में से दो नहीं जाएगा, हासिल लेंगे, ग्यारह में से दो हज़ार नौ हो जाएगा, यहाँ पे तीन में से तीन हज़ार जीरो हो जाएगा, यहाँ पे तेरह में से चार हज़ार नौ, यानी घटाने पे क्या है दोस्तों नौ सौ नौ आया। ठीक है, नौ सौ नौ घटा है। इसमें से भी क्या करेंगे दोस्तों, पाँच हज़ार चार सौ बत्तीस, ये पाँच हज़ार चार सौ क्या है, बत्तीस है। इसमें से भी आप क्या करेंगे दोस्तों, नौ जीरो नौ, नौ सौ नौ इसमें से भी घटाएंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पे आप चाहें तो घटा के भी देख सकते हैं, चार हजार पाँच सौ तेईस आ जाएगा। क्या आ जाएगा दोस्तों, चार हजार पाँच सौ तेईस। और चार हजार पाँच सौ तेईस ऑप्शन नंबर डी में ये वाला सही हो जाएगा। आप चाहें तो दोस्तों चार हजार पाँच सौ तेईस में से भी क्या करेंगे दोस्तों, नौ जीरो नौ यानी कि नौ सौ नौ घटाएंगे तो तीन हजार छः सौ, तीन हजार छः सौ चौदह आ जाएगा। ये यानी कि ये कर क्या रहा है दोस्तों, सभी सीरीज में नौ सौ नौ घटा रहा है, आगे बढ़ रहा है। ये इस टाइप से भी इस प्रश्न का आंसर आप दे सकते हैं। तो ये क्या रहा दोस्तों, सेकेंड मेथड थोड़ा सा कठिन है, पहला मेथड क्या है दोस्तों, आसान है। बस क्या करना है दोस्तों, आगे बढ़ते जाना है, कैसे कैसे बढ़ रहा है उसी टाइप से आगे बढ़ते जाएंगे और तुरंत आंसर मिल जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों इस टाइप के प्रश्न आएगा तो आप दोनों में किसी मेथड से इस टाइप के प्रश्न को सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों, तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, देखिएगा मिरर इमेज से है। प्रश्न है तीसरा दोस्तों, यदि किसी घड़ी का दर्पण प्रतिबिंब तीन बजकर पंद्रह यानी तीन पंद्रह के मतलब क्या, तीन बजकर पंद्रह मिनट का समय दर्शाता है तो सही समय क्या होगा। इस टाइप के प्रश्न दोस्तों पहले भी कराया हूं और देखिए इसको मैं फिर से बता रहा हूं कैसे सॉल्व किया जाता है। यानी कि कह क्या रहा है, प्रश्न को समझिए पहले। यदि किसी घड़ी का दर्पण प्रतिबिंब यानी दर्पण में देखने पे तीन पंद्रह का समय दर्शाता है, यानी उसमें देख रहे हैं शीशा में तो क्या दिख रहा है दोस्तों, शीशा में क्या होता है, कोई भी इमेज उल्टा दिखता है, ठीक है। तो यानी कि तीन पंद्रह का समय दर्शाता है तो सही समय क्या होगा पूछ रहा है। तो इसके लिए दोस्तों आप ये नहीं करने लगेंगे कि तुरंत आप एक दर्पण बनाएंगे फिर उसमें क्या करेंगे दोस्तों, तीन बजाएंगे, उसके बाद से क्या करेंगे दोस्तों, पंद्रह मिनट करेंगे, ऐसे करेंगे। ऐसे नहीं करना है आपको। देखिए इसको बिना पेन उठाए भी आप सॉल्व कर सकते हैं। कैसे, जो दोस्तों दर्पण प्रतिबिंब में क्या होता है दोस्तों, उल्टा इमेज बनता है। और जो समय दिया ना ये चीज तीन पंद्रह, इसी को हम क्या करेंगे दोस्तों, बारह बजे में से घटा लेंगे, तुरंत दर्पण का वास्तविक समय पता लग जाएगा। बारह बजे कहने का मतलब है बारह बजे को कैसे लिखा जाता है सीक्वेंस में देखिएगा, ग्यारह बज के साठ मिनट, ठीक है, ग्यारह बज के साठ मिनट के मतलब क्या होगा दोस्तों, ग्यारह साठ का मतलब क्या होता है, बारह बजे। लिखने का तरीका है, क्यों लिखे हैं ऐसे, ताकि घटाने में आसानी होगी। कितना घटाना है दोस्तों, दर्पण में कितना हो रहा है, तीन पंद्रह, तीन बज के पंद्रह मिनट घटा लेंगे। देखिएगा ग्यारह साठ का मतलब साठ मिनट का मतलब क्या होता है दोस्तों, एक घंटा होता है। तो ग्यारह में एक घंटा जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा, बारह घंटा। तो साठ मिनट में से पंद्रह मिनट घटाएंगे दोस्तों तो क्या हो जाएगा, पैंतालीस मिनट हो जाएगा, ठीक है। और ये ग्यारह बजे में से यानी कि ग्यारह घंटे में से तीन घंटा घटाएंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, आठ हो जाएगा। तो वास्तविक समय क्या हो जाएगा दोस्तों, आठ पैंतालीस। आठ पैंतालीस किस ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर डी में आपको दिख रहा होगा। आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को भी बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। कुछ नहीं किया जाता है दोस्तों, देखिए ये तीन पंद्रह का समय है ना, और वास्तविक समय पूछ रहे हैं ना, तो वास्तविक समय पूछे या पूछ ले कि वास्तविक समय ये तीन बज के पंद्रह मिनट हो रहा है दर्पण में कितना बजेगा ये भी पूछ ले, प्रश्न उल्टा भी कर दे तो अभी आपको क्या करना है दोस्तों, बस 12 बजे में से घटाना है। और 12 बजे को दोस्तों एक सीक्वेंस में कैसे सही तरीके से लिखा जाता है, ग्यारह बज के साठ मिनट लिख लेंगे और तीन पंद्रह आप घटा देंगे। ग्यारह बज के साठ मिनट में से तीन घंटा पंद्रह मिनट घटा लेंगे तो आठ पैंतालीस आ जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर डी में ये सही हो जाएगा। आप चाहे तो दूसरा तरीका ये रहा दोस्तों, नहीं घटाना चाहते हैं, तीन पंद्रह में हम क्या जोड़ दे कि बारह हो जाए, तो ये क्या क्या कर सकते हैं दोस्तों, आठ पैंतालीस, आठ पैंतालीस जोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ग्यारह घंटा साठ मिनट यानी कि बारह बजे हो जाएगा। यही आंसर ऐसे भी आ सकता है। तो मैं उम्मीद करता हूं इस प्रश्न को दोस्तों आप अच्छे से समझ गए होंगे। दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, लास्ट में काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन शामिल किया हूं। देखिएगा दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखने से पहले जो नए स्टूडेंट है उनको बता दूं दोस्तों, दोस्तों ये Pancham Publisher की E-Book है, आपके आगामी सभी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। चाहे दोस्तों आप रेलवे की एग्जाम देंगे, SSC की एग्जाम देंगे, यूपी ट्रिपल एससी की एग्जाम देंगे या अदर आप दोस्तों कोई सा भी गवर्नमेंट एग्जाम देंगे। दोस्तों इस E-Book में उन प्रश्नों को शामिल किया गया है जो प्रश्न आपके बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, जो प्रश्न हमेशा परीक्षाओं में रिपीट करते हैं। दोस्तों इस E-Book में आपको दस प्रैक्टिस सेट मिल जाएगा प्लस दस वन लाइनर सेट मिल जाएगा। वन लाइनर सेट कहने का मतलब है दोस्तों एक लाइन में क्वेश्चन, दूसरे लाइन में आंसर। इससे क्या होगा दोस्तों, आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन को प्रिपेयर कर लेंगे। दोस्तों आपके एग्जाम में एक से दो दिन का भी टाइम है तो इस E-Book को लेके आप जरूर पढ़ लीजिएगा, आपके एग्जाम में काफी हेल्प मिलेगा। दोस्तों इसमें साइंस, जनरल अवेयरनेस और करंट अफेयर के इंपॉर्टेंट प्रश्न दिए गए हैं जो बार बार परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। दोस्तों Pancham Publisher ने इसकी कीमत एक सौ पचास रुपये रखी थी, लेकिन मेरे कहने पर दोस्तों ये E-Book आपको मात्र पच्चीस रुपये मिल जाएगी। इस E-Book को दोस्तों आप ले कहाँ सकते हैं, तो इसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ, उस लिंक के थ्रू इस E-Book को आप डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये E-Book है पीडीएफ नोट्स की तरह है, आपके मोबाइल में ही डाउनलोड हो जाएगी, आप मोबाइल से ही पढ़ सकेंगे। ये मार्केट में ऑफलाइन आपको नहीं मिलेगी। अगर जो दोस्तों आपको डाउनलोडिंग या पेमेंट से किसी प्रकार की समस्या होती है तो दोस्तों Pancham Publisher के कस्टमर केयर नंबर दिया गया है, इस नंबर पर आप कॉल करके बात भी कर सकते हैं। दोस्तों इस E-Book को मैं खुद देखा हूं, इसमें जो प्रश्न दिए गए हैं काफी इंपॉर्टेंट दिए गए हैं जो परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, इसलिए दोस्तों एग्जाम से पहले पहले इस E-Book को एक बार लेके आप जरूर पढ़ लीजिएगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका चौथा प्रश्न है। चौथा प्रश्न भी काफी इंपॉर्टेंट है, यह भी प्रश्न पूछा जाता है, इस टाइप के भी प्रश्न पूछे जाएंगे तो कैसे सॉल्व करेंगे, वेन डायग्राम का प्रश्न है। देखिए चौथा प्रश्न कह रहा है दोस्तों नीचे दी गई प्रश्न का सही वेन आरेख बताए। वेन आरेख कैसे बनाया जाता है, नीचे चार ऑप्शन दिए गए हैं, इन्हीं ऑप्शन में से आपको बताना है कौन सा सही वेन डायग्राम होगा। तो दोस्तों वेन डायग्राम से रिलेटेड कभी भी प्रश्न आए तो क्या किया जाता है, जो इसमें शब्द दिए रहते हैं जिसका वेन डायग्राम बनाना होता है उन्हीं शब्दों पर हमें विचार करना होता है। इसमें किसका वेन डायग्राम बनाना है दोस्तों, प्रबंधक, मजदूर संघ और कामगार, इसमें ये चीज तीन दिए हुए हैं, इन्हीं तीनों लोगों को क्या करना है दोस्तों, वेन डायग्राम बनाना है। तो हम देख देखेंगे दोस्तों इसमें ये जो तीन दिए गए हैं प्रबंधक, मजदूर संघ, कामगार, इसमें एक दूसरे में इन लोगों में कैसा संबंध है, ठीक है, बस संबंध का दोस्तों निरूपण करना है।
संबंध का आप निरूपण कर लेंगे, तुरंत इसका आंसर भी दे लेंगे। तो देखिए आप थोड़ा सा सोचना है दोस्तों, प्रबंधक क्या होता है, मजदूर संघ क्या होता है, कामगार क्या होता है। दोस्तों थोड़ा सा ध्यान लगाएंगे तो एक मजदूर संघ का सर्कल बनेगा और ये जो कामगार हुए ना, ये कामगार ये मजदूर संघ के अंदर आएंगे। कामगार क्या होते हैं, मजदूर संघ के अंदर आते हैं। और ये दोस्तों जो प्रबंधक है ना, क्या ये प्रबंधक मजदूर होते हैं या कामगार संघ में आते हैं, बताइए। ये कामगार संघ या कामगार के अंदर आते हैं या मजदूर संघ के अंतर्गत आते हैं, आपको ये बताना है। प्रबंधक जो है, अब ये चीज सोचना है, मजदूर संघ के अंतर्गत आएगा या कामगार के। तो आप बोलेंगे प्रबंधक दोस्तों क्या होगा, अलग होगा, तो प्रबंधक का अलग सर्कल बन जाएगा। तो इस टाइप से देखिए किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है, ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा है आपका, ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा दोस्तों, सही हो जाएगा। एक बार और समझिएगा कैसे सोचा जाता है। अब आपको जो ये तीन शब्द दिए गए हैं, प्रबंधक, मजदूर संघ, कामगार, तो आपको बस सोचना है कि प्रबंधक क्या होता है, मजदूर संघ क्या होता है, कामगार। तो आप थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो क्या सोचेंगे दोस्तों, जो कामगार होते हैं वो मजदूर संघ के अंतर्गत आते हैं। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, एक मजदूर संघ का सर्कल बना लेंगे, उसके अंतर्गत क्या आ जाएगा दोस्तों, ये कामगार आ जाएंगे, ठीक है, ये कामगार आ गए। और प्रबंधक क्या होता है दोस्तों, मजदूर संघ में आता है या कामगार में आता है। तो आप बोलेंगे प्रबंधक दोस्तों अलग होता है, तो प्रबंधक का क्या हो जाएगा दोस्तों, अलग सर्कल बन जाएगा। तो इस टाइप से किस ऑप्शन में आपको दिख रहा है इमेज, तो ऑप्शन नंबर ए में दिख रहा होगा, ऑप्शन नंबर ए दोस्तों क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप इस प्रश्न को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और इस टाइप के प्रश्न आपके पेपर में आएगा तो अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए दोस्तों, पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हमेशा इस टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं। कोई सा भी दोस्तों एग्जाम देंगे ना तो आपके पेपर में इस टाइप के प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं और आप कंफ्यूज हो जाते हैं कैसे सॉल्व करें। तो दोस्तों इसको बिना पेन उठाए सॉल्व कर सकते हैं मात्र कुछ ही सेकंड में, कैसे तो समझिएगा। और पांचवा प्रश्न देखने से पहले दोस्तों आपको बता दूं, दोस्तों अगर आप मैथ में वीक है, मैथ बेसिक से जीरो लेवल से और Chapter Wise दोस्तों पढ़ना चाहते हैं, दोस्तों आपके लिए एक मैं चैनल बनाया हूँ जिसका लिंक दोस्तों मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। दोस्तों आप उस चैनल पर जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, जहां पे दोस्तों मैं मैथ बेसिक से पढ़ा रहा हूं, जीरो लेवल से पढ़ा रहा हूं, Chapter Wise पढ़ा रहा हूं। कुछ दिनों में दोस्तों जब वहां मैथ की आपकी सारी चैप्टर समाप्त हो जाएंगी दोस्तों आप भी मैथ के प्रश्नों को सेकंडों में सॉल्व करने लगेंगे, वो भी बिना पेन उठाए। तो मैथ में भी आपको थोड़ी सी भी प्रॉब्लम होती है तो उस चैनल पर जरूर जाए दोस्तों, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूं। अब देखिएगा दोस्तों पांचवा प्रश्न को कैसे सॉल्व किया जाता है। प्रश्न कह रहा है यदि दी गई व्यवस्था का प्रयोग करके एक घन बनाया जाए तो हरे रंग के सामने कौन सा रंग होगा। किसके सामने पूछ रहा है, हरे रंग के सामने पूछ रहा है, सामने पूछे या विपरीत पूछे, ठीक है, कहने का मतलब एक ही है, ठीक है। तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे दोस्तों, देखिए कह रहा है प्रश्न समझिएगा, यदि दी गई दी गई व्यवस्था का प्रयोग करके एक घन बनाया जाए तो हरे रंग के सामने कौन सा रंग होगा। तो इस टाइप के प्रश्न है दोस्तों, आपको देखना क्या होता है कि इसमें जो पूछ रहा है हरे रंग के सामने, हरा रंग की कहाँ पे आपको दिया है, यानी जो आपको नीचे डाइस दिख रहा है, पासा दिख रहा है, इसमें आप बताइए हरा रंग कहाँ दिख रहा है। हरा रंग दोस्तों यहाँ पे आपको दिख रहा है हरा, और कहाँ दोस्तों हरा दिख रहा है? हरा तीसरे वाले में दिख रहा है, हरा दिख रहा है ना यहाँ यहाँ। अब क्या करेंगे दोस्तों, हरा के जो दो फलक और हैं उन पे कौन कौन सा कलर है ये देखना है। तो इस पे देखिए दोस्तों नारंगी और लाल है, पहले वाले पे क्या है नारंगी लाल, दूसरे वाले पे दोस्तों क्या है रजत और लाल है। क्या है रजत और लाल। अब देखेंगे दोस्तों ये हरा के जो दो फलक पे नारंगी लाल है, ये किसी ऑप्शन में नारंगी लाल या रजत लाल किसी और आपके फलक में दिख रहा है नहीं, यानी पासे में कहीं दिख रहा है। तो आप दोस्तों यहाँ पे देखेंगे नारंगी लाल आपको दिख रहा है। नारंगी लाल कहाँ है दोस्तों? यहाँ पे है, और नारंगी लाल यहाँ पे कहाँ है? नारंगी लाल यहाँ पे, दोनों जगह दिख रहा है ना। तो ये नारंगी लाल, ये नारंगी लाल दोस्तों क्या हो जाएंगे? कॉमन हो जाएंगे। बस यही किया जाता है कॉमन। और ये नारंगी लाल के तीसरे वाले फलक पे क्या है दोस्तों? बैगनी है, तो ये हरा का क्या हो जाएगा दोस्तों? सामने वाला हो जाएगा। अगर जो दोस्तों हरा रंग के क्या पूछे, सामने पूछे, तो क्या हो जाएगा दोस्तों? जो ये हो जाएगा विपरीत पूछे यही हो जाएगा। हरा रंग के सामने वाले फलक पे कौन सा रंग होगा? बैगनी होगा। बैगनी किस ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर डी में। आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूं इस प्रश्न को आप अच्छे से समझ गए होंगे। एक बार और समझिएगा, कुछ नहीं किया जाता है। जिसका पूछे कलर, जैसे हरा का पूछ रहा है तो हरा देखेंगे कहाँ है हरा। हरा के और दो फलक पे क्या है दोस्तों? नारंगी लाल है। यहाँ पे दोस्तों क्या है? रजत लाल। रजत लाल किसी ऑप्शन और किसी यानी पासे में आपको दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। अब देखेंगे नारंगी लाल ये है, ये किसी पासे में दिख रहा है, तो नारंगी लाल इस वाले आपको पासे में यहाँ पे दिख रहा है, तो नारंगी लाल नारंगी लाल कॉमन हो जाएंगे। हरा के सामने दोस्तों क्या हो जाएगा? ये जो बचा हुआ है बैगनी, बैगनी रंग हो जाएगा। बैगनी किस ऑप्शन में? ऑप्शन नंबर डी में है। आपका ऑप्शन नंबर डी दोस्तों क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सभी प्रश्नों को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। और दोस्तों इसमें और भी प्रश्न है, उसको मैं नेक्स्ट पार्ट में करा दूंगा। अगर जो दोस्तों ये सब प्रश्न आपको अच्छे लगे हैं, समझ में आए हैं, तो इस वीडियो को दोस्तों लाइक जरूर कीजिएगा। लाइक वाला सिंबल नीचे इस टाइप से बना होगा, यहाँ पे प्रेस कर दीजिएगा। शेयर वाला सिंबल दोस्तों नीचे इस टाइप से बना होगा, यहाँ पे प्रेस करके फेसबुक, व्हाट्सएप, टेलीग्राम जितने भी दोस्तों आपके पास स्टडी ग्रुप हो उस ग्रुप में शेयर जरूर कीजिएगा। और जो दोस्त इस चैनल पर नए हैं, जिनको दोस्तों हमारे वीडियोस की डेली नोटिफिकेशन नहीं मिलती, नीचे दोस्तों रेड कलर के इस टाइप से सब्सक्राइब लिखा हुआ दोस्तों यहाँ पे क्लिक करके दोस्तों चैनल के साथ जुड़ जाइए। और बगल में दोस्तों बेल आइकन का सिंबल बनेगा, दोस्तों ये नोटिफिकेशन बेल आइकन होता है, इसे प्रेस करके ऑन कर लेंगे तो ये ऐसे दिखने लगेगा। जब ये दोस्तों ऐसे दिखेगा तो आपको डेली सारे वीडियोस की नोटिफिकेशन यानी आप तक मैसेज जाएगा। तो दोस्तों सब्सक्राइब और बेल आइकन पे प्रेस जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में और भी इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।